आज की ये कहानी है एक ऐसे डॉन, माफिया, बाहुबली राजनेता यानी कि पॉलिटिशियन की, जो आप देखेंगे एक समय प्रयागराज इलाहाबाद का पर्याय बन चुका था। किसका? खौफ का। अतीक अहमद, जो बेहद ही अजीब तरीके से हमेशा के लिए अब खामोश हो गया है और कभी पुलिस और मीडिया के सामने शेर की तरह दहाड़ करने वाला आज बेसहारा बनकर खामोश हो गया है। तो आप लोगों के दिमाग में सवाल आ रहा होगा कि अतीक अहमद कौन था और इसकी कहानी पूरी क्या थी। तो आज हम लोग इसी के बारे में एक सामान्य जानकारी देखेंगे, इसके बारे में जानेंगे, इसका पारिवारिक बैकग्राउंड देखेंगे, इसकी शिक्षा के बारे में जानेंगे, राजनीतिक सफर किस तरह से रहा है, किस तरह से इससे जुड़े विवाद रहे, उन पर भी हम लोग बात करेंगे। आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने इसे देख भी रहे होंगे। कुछ और पिक्चर देख लीजिए। अभी हाल ही में आपने देखा है कि इन अशरफ और अतीक दोनों की हत्याएं कर दी गई, हत्या कर दी गई गोली मारकर प्रयागराज में ही। और आप देखिए इसका परिवार है, इसमें आप देखिए पत्नी की बात करें तो पत्नी शाइस्ता और भाई अशरफ हो गया। इसके पांच बेटे थे। एक दिन पहले ही भी आप लोगों ने देखा होगा कि उत्तर प्रदेश एटीएस ने इनकाउंटर में इसके बेटे असद को मार दिया गया था। तो ये सब आप देखेंगे अली, उमर, असद, अहजान, अवान इसके बेटों के नाम हैं। तो अतीक का जन्म होता है 10 अगस्त उन्नीस सौ बासठ में उत्तर प्रदेश प्रयागराज में। कहाँ? उत्तर प्रदेश प्रयागराज में। देखिए हमारा प्यारा भारत है, इसमें आप देखेंगे उत्तर प्रदेश देखने को मिलेगा, लखनऊ इसकी राजधानी है। 24 जनवरी 1950 में इसे राज्य बनाया गया था। विधानसभा में 403 सीटें हैं, विधान परिषद में 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में 80 सीटें हैं। 2,40,928 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा इसकी नेपाल से लगती। राज्यों में बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और दिल्ली, 8 राज्यों से लगती है और एक केंद्र शासित प्रदेश से लगती है। ठीक है, ये याद रखिएगा। और यही इसका जन्म होता है। और आज यानी कि 15 अप्रैल 2023 को उसकी अतीक अहमद का अंत भी हो गया, यानी कि करीब 60 साल की उम्र में उसने दुनिया को अलविदा कह दिया। अतीक अहमद का परिवार भी बेहद गरीब था। कभी साल उन्नीस सौ उन्यासी का दौर था। उस समय इलाहाबाद के चकिया मोहल्ले में फिरोज अहमद नाम के एक शख्स को शख्स हुआ करते थे। वो तांगा चलाकर अपने परिवार का खर्चा चलाते थे। इसी फिरोज का बेटा पढ़ने में कम, बदमाशी पर ज्यादा फोकस करता था। तो इनके पिता का नाम क्या था?
फिरोज। और इसके लिए इसलिए इसका परिणाम भी दसवीं कक्षा में सामने आया। दसवीं का रिजल्ट आया और फिरोज का बेटा फेल हो जाता है। अब वो इस परीक्षा में तो फेल हो गया, लेकिन जल्द ही आप देखेंगे कि अमीर और बाहुबली बनने का सपना भी देखने लगा। उम्र भले ही उसकी सत्रह साल थी, यानी वो अभी बालिग भी नहीं हुआ था, वो वोट भले ही नहीं दे सकता था, लेकिन जान लेने की नीयत बन गई थी। और साल बीतता गया और इधर इस इधर इस नाबालिग ने से बालिग हुए लड़के का क्राइम ग्राफ भी बढ़ता गया। ये अब अतीक अहमद के नाम से कुख्यात है और कई महीनों से गुजरात की जब साबरमती जेल में बंद भी था। हत्या, अपहरण, मर्डर के प्रयास समेत कई आप देखेंगे दर्जनों, सौ से ज़्यादा मामले दर्ज थे इस पर। अब इसके नाम की चर्चा इलाहाबाद में प्रयागराज बने शहर में उमेश पाल हत्याकांड में हो रही थी। अभी कुछ समय पहले आपने देखा होगा कि उमेश पाल की हत्याकांड हुआ था, उसमें भी इसका नाम जुड़ा था। क्या हुआ था? जुड़ा था। जिस चांद बाबा का था खौफ, उसी का हत्या हत्या कर अतीक बना बादशाह। ये आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि एक समय चांद बाबा जो इलाहाबाद प्रयागराज में डॉन बाहुबली बाहुबली हुआ करता था, उसी को हटाकर अतीक अहमद बाहुबली बना था। अतीक अहमद कैसे बना बाहुबली, कैसे अपराध से राजनीति की दुनिया में आए, इसे पूरा समझने के लिए चलते हम लोग उन्नीस सौ सतासी के आसपास की बात। इलाहाबाद शहर में चांद बाबा का दौर था। उसके नाम से लोगों के मन में खौफ पैदा हो, हो जाता था। क्या नेता क्या कारोबारी, सभी चांद बाबा के नाम से ही खौफ खाते थे। और आलम यह था कि पुलिस और नेता इस चांद बाबा को मारना तो चाहते थे, लेकिन हिम्मत किसी में नहीं थी। अब दो साल वक्त गुजरा और अतीक अहमद का दबदबा बढ़ने लगा, लेकिन कोई बड़ी पहचान नहीं थी। अब पहचान बड़ी करनी थी तो धमाका भी बड़ा होना चाहिए, तो अ, सो अतीक ने वही किया। इलाहाबाद के सबसे बड़े डॉन यानी बाहुबली का पता लगाया। तब पता चला कि उन्नीस सौ नवासी में चांद बाबा का बड़ा नाम है। फिर उसी चांद बाबा की अतीक अहमद ने सनसनीखेज तरीके से हत्या कर डाली। और अब जिस चांद बाबा बाबा से पुलिस और बड़े-बड़े नेता खौफ खाते थे, उसी का बेखौफ अंदाज में मर्डर कर दिया गया। कत्ल करने वाला अतीक अब खुद सबसे बड़ा बाहुबली बन गया। इसके बाद अतीक ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा और साल बदलते गए और बड़े-बड़े नाम उसके क्राइम लिस्ट में जोड़ते गए। साल 2002 में आप देखिए नस्सन की हत्या। साल 2004 में देश के जाने माने बीजेपी नेता और मंत्री रह चुके मुरली मनोहर जोशी के सबसे करीबी नेता अशरफ की हत्या। फिर 2005 में नए नए विधायक बने राजू पाल की हत्या कराकर अतीक अहमद यूपी की सियासत से लेकर जरायम की दुनिया में छा गया। फिर आप देखिए जुर्म से सियासत का दुनिया का सफर, तो जुर्म की दुनिया से सियासत में कदम रखने वाले अतीक अहमद की बड़ी कहानी है। आप देखिए उन्नीस सौ नवासी में चांद बाबा की हत्या से जब पुलिस और बड़े-बड़े नेता में खौफ पैदा हो गया तो आम जनता क्या चीज थी, तब अतीक अहमद का खौफ लोगों के जहन में उतर गया। पर पुलिस भी अतीक के पीछे पड़ गई थी, लेकिन अतीक तो अतीक था और कहाँ पीछे रहने वाला था। अब एक कदम आगे बढ़कर वो सियासत की दहलीज पर पहुंचने में जुट गया। उसने चुनाव भी लड़ा और चुनाव जीता भी, लेकिन वो सियासत के गलियारों में घूमने की जगह सीधे मंजिल पर चढ़ने की चाहत रखने वालों में था। इसलिए साल उन्नीस सौ नवासी में उसने राजनीति में जोरदार एंट्री की और इलाहाबाद की पश्चिमी सीट से विधायकी का चुनाव लड़ा, वो भी निर्दलीय, क्योंकि वो जानता था कि उसे किसी पार्टी की जरूरत नहीं है और इसका नाम का सिक्का अब चल चुका था। बस इंतजार उस वक्त का था जब ऐलान हो इसकी जीत का, और वो दिन भी आ गया जब अतीक अहमद की जीत पर मोहर लगी। बाकायदा चुनाव अधिकारी ने ऐलान किया, अतीक अहमद भारी अंतर से चुनाव जीता। फिर जिले के डीए डीएम ने शपथ दी मिलाई। अब ये कल का गैंगस्टर अब आप देखते हैं राजनेता बन जाता है। मर्डर केस में पुलिस के लिए नाक में दम करने वाला अतीक अब विधायक बन चुका था। और इस जीत के बाद अपराधी का राजनीतिकरण तेजी से हुआ और एक राजनीतिक पार्टी ने अतीक अहमद का जोरदार स्वागत किया। अतीक अतीक ने अब समाजवादी पार्टी का दामन पकड़ लिया, फिर अपना दल में भी गया। अतीक लगातार पांच पांच बार विधायकी का चुनाव जीता और इसके बाद आप देखिए विधायकी छोड़ सांसद में जाने का फैसला लिया और फूलपुर संसदीय क्षेत्र से चुनाव लड़ा और उसने जीत भी हासिल की। और देखिए विधायक आपको बनना है तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए, अधिकतम उम्र की सीमा नहीं रखी गई है। और लोकसभा का सदस्य बनना है तो कम से कम आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए, अधिकतम उम्र की सीमा यहाँ भी नहीं रखी गई है। और इनका चुनाव डायरेक्ट जनता यानी कि मतदाताओं के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी होगी तो वोटर सूची में आपका नाम जुड़ चुका होगा, आप लोग वोट डालने भी जाते होंगे। राजनीति के सफर में एक बड़ा मोड़ तब आया जब सांसद बनने के बाद विधायकी वाली सीट खाली हुई। वो साल 2004 था। इसी साल सांसद बनने के बाद अतीक अहमद की विधायकी वाली सीट खाली होती है, उस पर चुनाव होना था। अतीक को यकीन था कि उसकी छोड़ी हुई सीट पर उसका भाई ही जीतेगा। मुकाबला राजू पाल से था और बासपा से चुनाव लड़ रहे राजू पाल ने आखिरी बाजी मार ली, यानी कि बीएसपी के राजू पाल चुनाव जीत जाते हैं। और इस सीट पर राजू पाल जैसे नए नवेले नेता की जीत से अतीक अहमद को अंदर से हिला दिया और उसने उस राजू पाल को जड़ से ही खत्म करने की ठान ली। फिर वो तारीख आई 25 जनवरी 2005 को राजू पाल की दिन दहाड़े गोली मारकर हत्या कर दी जाती है और इस हत्याकांड में देवी पाल और संदीप यादव की भी मौत हो गई। इस हत्याकांड में सीधे तौर पर उस समय के सांसद अतीक अहमद, उसके भाई अशरफ का नाम सामने सामने आया। अब अतीक अहमद का जुर्म भी इस की दुनिया में नाम और बढ़ गया, क्योंकि उसका मुकाबला करने की हिम्मत अब कोई नहीं कर सकता था।
फिर आप देखिए यहाँ तक कि जज भी हिम्मत नहीं जुटा पा रहे थे। आप देख रहे हैं, कहते हैं कि इसकी सुनवाई के दौरान जो जज थे उन्होंने अपने नाम वापसी ले लिए थे। जब 10 जज अतीक की जमानत पर फैसला देने से खुद ही कांप गए थे। ये बात है साल 2012 की। उस समय जब तक अतीक अहमद जेल में बंद था, चुनाव लड़ने के लिए उसने इलाहाबाद हाईकोर्ट में जमानत के लिए अर्जी ली दी, लेकिन उसका खौफ ऐसा था कि हाईकोर्ट के एक या दो नहीं बल्कि 10 से कुल 10 जज फैसला लेने से ही डर गए। इन 10 जजों ने केस की सुनवाई से ही खुद को अलग कर लिया। तो आप समझ सकते हैं। अब आगे भी कुछ कम खौफ नहीं था। 11वीं जज ने सुनवाई तो की, लेकिन फैसला अतीक अहमद के पक्ष में ही दिया, यानी अतीक अहमद को जमानत मिल जाती है। अब जेल से बाहर आकर अतीक अहमद ने चुनाव तो लड़ा, लेकिन उसका दबदबा अब पहले जैसा नहीं था। वो चुनाव हार जाता है और हारने वाला कोई और नहीं, वही राजू पाल की पत्नी पूजा पाल थी हराने वाला, और जिसकी 2005 में हत्या कराने के जुर्म में अतीक अहमद जेल में बंद था। इसके बाद साल 2014 की लोकसभा चुनाव में फिर से अतीक अहमद चुनाव लड़ा, लेकिन इस बार इलाहाबाद से नहीं बल्कि श्रावस्ती से। पार्टी थी समाजवादी पार्टी, लेकिन उसे हार का सामना करना पड़ा और उस समय बीजेपी के नेता ददन मिश्रा ने चुनाव जीत लिया। इस तरह बाहुबली अतीक अहमद का कद लगातार गिरता गया, लेकिन एक बार से फिर अतीक अहमद यूपी सियासत और अपराध दोनों की दुनिया में चर्चा में आ गया। और लेकिन 15 अप्रैल को अतीक का अंत हो गया, 15 अप्रैल 2023 को। तो ये शॉर्ट Biography आप लोग कह सकते हैं, एक सामान्य जानकारी कह सकते हैं अतीक अहमद की है। किसकी है? अतीक अहमद की।